Ankita's Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आप लोग देख के ही कह सकते हैं कि ये सब्ज़ी कितनी डिलीशियस लग रही है, तो टेस्टी भी बहुत होगी और बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली सब्जी है दोस्तों। और बिलीव करिए, सब्जी मैंने बैंगन और आलू की बनाई हुई है, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब है। वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, I am sure आपको बहुत पसंद आएगी। सब्जी के लिए हमने एक बैगन लिया है, आलू, टमाटर, प्याज और थोड़ा सा अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, उसे अच्छे से धुल के काट लिया है। अब हम कुकर को गरम करेंगे, उसमें थोड़ा सरसों का तेल डालेंगे और जीरे का तड़का देंगे। साथ में कटा हुआ लहसुन, अदरक और हरी मिर्च डालेंगे और उसे सौटे कर लेंगे। अब उसमें हम कटे हुए प्याज को डालेंगे और उसे भी अच्छे से चला लेंगे। साथ में हम उसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे और उसे भी चला लेंगे। अब उसमें हम आलू डालेंगे कटे हुए और इसे तब तक भुनेंगे जब तक थोड़ा सा आलू रेडिश कलर का ना हो जाए। आलू अच्छे से भुनने के बाद उसमें हम कटा हुआ बैगन डालेंगे और साथ में दोस्तों ये मैंने लहसुन लिया है जो बिल्कुल खड़ा है, इसको अच्छे से धुल लिया है, साफ़ कर लिया है और इसे भी साथ में भुनेंगे। ये ज़रूरी नहीं है, आ, मैंने बस टेस्ट के लिए डाला है, ये वैसे भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। अब उसमें टमाटर और थोड़ा सा मसाले जैसे कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला, साथ में नमक स्वाद के अनुसार। ये सारे मसाले डालने के बाद हम आलू बैंगन को मसालों के साथ अच्छे से दो-तीन मिनट तक भुनेंगे। अच्छे से भुनने के बाद दोस्तों इसमें ग्रेवी के लिए थोड़ा पानी डालेंगे। पानी थोड़ा कम ही रखिएगा क्योंकि बैगन और टमाटर थोड़ा पानी छोड़ता है। उसके बाद इसको हम अच्छे से चला लेंगे और कुकर को पैक करके दो सीटी आने तक पकाएंगे। उसके बाद दोस्तों कुकर को खुद से खुलने देंगे और आप देखेंगे कि सब्जी बिल्कुल बनके तैयार है। अब इसे अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। देखिए दोस्तों बिल्कुल रेडी है। अब आप इसे गरम-गरम सर्व करिए। आप इसे राइस के साथ, पूरी के साथ, पराठे के साथ, चपाती के साथ इसको आप सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगेगा। दोस्तों recipe ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।